पहले बड़ा सवाल यह था कि राहुल गांधी amethi चुनेंगे या रायबरेली। अब बड़ा सवाल यह है कि राहुल गांधी रायबरेली चुनेंगे या वायनाड। अगर दोनों ही जगह वो चुनाव जीत जाते हैं तो देखिए, नियमों के मुताबिक कोई भी कैंडिडेट दो जगह से अगर चुनाव लड़ रहा है तो दोनों ही जगह से जीतने के बाद किसी एक सीट को छोड़ना ही पड़ता है। अब वो छोड़ने वाली सीट राहुल गांधी की कौन सी होगी, वायनाड या फिर रायबरेली? जानकारी ये कह रहे हैं कि रायबरेली की सीट जिस तरह से राजनीतिक विरासत के तौर पर दी जा रही है राहुल गांधी को, उस लिहाज से राहुल गांधी को रायबरेली ही चुनना चाहिए। जिस तरह से हमने देखा कि उनके नामांकन के दिन पूरा परिवार एकजुट था, sonia gandhi वहां मौजूद थी, priyanka gandhi थी, रॉबर्ट वाड्रा थे, और sonia gandhi का वो रायबरेली के लोगों को वायदा, जब उन्होंने सीट छोड़ी थी तो जो खत लिखा था रायबरेली के लोगों को, उसमें उन्होंने ये बात कही थी कि गांधी परिवार का ही कोई शख्स रायबरेली से चुनाव लड़ेगा और गांधी परिवार और रायबरेली का रिश्ता हमेशा जुड़ा रहेगा। तो अब बड़ी बात यह है कि मां का किया हुआ जो वायदा था और जिस तरह से मां ने सौंपी है ये सीट राहुल गांधी को, उसके बाद तो उन्हें रायबरेली को ही चुनना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जानकार ये भी कह रहे हैं कि राहुल गांधी जो हमेशा से दक्षिण की राजनीति की बात करते हैं, दक्षिण के लोगों की राजनीतिक समझ की बात करते हैं, दक्षिण भारत और उत्तर भारत की राजनीति के फर्क की बात करते हैं, उस लिहाज से राहुल गांधी के दिल के तो ज्यादा करीब वायनाड ही होगा और ऐसी स्थिति में राहुल गांधी वायनाड जा सकते हैं। वैसे भी आने वाले समय में केरल में विधानसभा चुनाव है और उत्तर की ओर ध्यान देते देते कहीं दक्षिण उनके हाथ से निकल ना जाए, यह भी मन में बात रह सकती है। लेकिन सोचने वाली बात इसमें यह भी है कि 2026 में केरल में विधानसभा चुनाव है, फिर 27 में उत्तर प्रदेश में भी तो विधानसभा चुनाव है। तो अब केरल को देखा जाए या फिर उत्तर प्रदेश को देखा जाए, ये बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न बनकर इस वक्त राहुल गांधी के सामने खड़ा है। हालांकि जो वायनाड में चुनाव है वो हो चुके हैं, लेकिन रायबरेली अभी वहां पर लड़ना भी है, अभी वहां के लोगों को रिझाना भी है, उन्हें ये बताना भी है कि मैं आया हूं तो हमेशा के लिए। अच्छा, इन सब के बीच में एक बात यह भी जो एक्सपर्ट बता रहे हैं कि इन दो में से एक सीट तो priyanka gandhi को मिलना ही है। मतलब जो भी सीट राहुल गांधी छोड़ेंगे उस सीट को उपचुनाव के जरिए priyanka gandhi के झोली में देने की तैयारी है। तो वो उपचुनाव के जरिए priyanka gandhi को जो सीट मिलनी है वो रायबरेली ज्यादा मुफीद होगी या फिर वायनाड ज्यादा मुफीद होगी, ये भी कांग्रेस को देखना होगा, राहुल गांधी को देखना होगा, priyanka gandhi को देखना होगा। लेकिन बड़ी बात यही है कि एक सवाल से पीछा छूटता नहीं है राहुल गांधी का कि दूसरा सवाल आकर सामने खड़ा हो जाता है। पहले भी दो सीट में से कौन, ये बड़ा सवाल था amethi और रायबरेली, और अभी भी दो सीट में से कौन, ये बड़ा सवाल है रायबरेली और वायनाड का। इन दोनों ही सीटों के ऊपर आपकी जो राय है, राहुल गांधी को जो सीट अपने पास रखनी चाहिए, वो सब कुछ हमें कमेंट सेक्शन में बताइए।